हेलो गाइस, सो मैं आज आपको बता रहा हूँ कि ये सॉफ्टवेयर कैसे यूज़ हो रहा है, तो आपको जो भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं वो सॉर्ट आउट हो जाएँगी। पहले आपको ना फर्स्ट थिंग चेक करना है कि आपने ये सही लिंक टाइप किया है कि नहीं। ये H T T P yes वाला होना चाहिए। तो बेटर है ना आपको एक बार आप इसको ओपन कर लो और फिर उसको जाकर अपने फ़ोन में बुकमार्क बुकमार्क में ऐड कर लो। तो इन फ्यूचर आप सिंपल जाओगे अपने बुकमार्क में ना, तो वहाँ से आपको ईजी हो जाएगा। अगर नहीं प्रॉब्लम, अगर कोई प्रॉब्लम हो रही है तो इसको आप कहीं सेव कर लो या अपने ग्रुप में डाल लो, तो ये एज इट इज़ रहेगा। फिर उस पर जब भी क्लिक करोगे आप तो वो यूज़ हो जाएगा। फिर मैं अभी गुनगुन वाले आईडी को यूज़ करता हूँ लॉगिन के लिए, ठीक है। ये देखो एक ये डंबल ओपन हो रहा है, तो अगर ये थोड़ा सा टाइम ले रहा है ना तो आप वेट करो, कोई भी क्लिक ना करो, ये लॉगिन सक्सेसफुल हो जाएगा, ठीक है। जब ये लॉगिन सक्सेसफुल हो गया तो आपको कुछ नहीं करना, बाकी सब एडमिन का वर्क है। आपको सिंपल यहाँ क्लॉक इन पे क्लिक करना है, ये अलाउ लोकेशन आएगा, अलाउ लोकेशन कर दिया, देन वेट. आप वेट करो, आपको खुद आएगा यू हैव क्लॉक्ड इन. देखा आपने, यू हैव क्लॉक्ड इन आ गया। जैसे ही यू हैव क्लॉक्ड इन आ गया, आप क्लॉक इन हो जाओगे और आपकी अटेंडेंस लग जाएगी। फिर जब शाम को आप जाने लगो या आप इन फ्यूचर कहीं जा रहे हो ऑफिस से, तो आपको यहाँ से क्लॉक्ड आउट कर देना। फिर उसके बाद फिर ये आएगा, अगर ये नहीं भी आता ना तो इट इट मीन्स कि आपके मोबाइल में लोकेशन सेव हो गई है। आप इसको लॉग इन करके वेट करो। अगर नेटवर्क स्लो रहेगा ना तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा, ये हो जाएगा। हम एक और आईडी ट्राई करते हैं ना, ये हो गया। अब सिंपल आप इसको लॉग इन लॉग आउट कर सकते हो। वैसे अगर आपके फ़ोन में ही चलना है सिर्फ इसको तो लॉग आउट साइन आउट करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। एक और कोई आईडी हम यूज़ कर लेते हैं, जैसे मैं सुशील सर की आईडी को यूज़ कर लेता हूँ, Sushil twenty, okay. I think I think उन्होंने कुछ आईडी अपना चेंज किया है। हम किसी और की आईडी देखें, अंजू की आईडी मैं यूज़ कर ले रहा हूँ, ठीक है। ये लॉग इन सक्सेसफुल हो गया। आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिंपल यहाँ पे जाना है, क्लॉक इन पे क्लिक करना है, अलाउ लोकेशन आया, अलाउ लोकेशन किया, वेट करो। अब यू हैव क्लॉक्ड इन हो गया। फिर जैसे ही क्लॉक्ड इन हो गया, आपको जब वर्क आपका फिनिश हो गया, आपको क्लॉक्ड आउट पे क्लिक करना है, अलाउ लोकेशन करना है, क्लॉक्ड आउट। बहुत ही ईजी है, इसमें कोई भी नहीं। अगर नहीं हो रहा है तो इट मीन्स कि आपके नेटवर्क में कुछ प्रॉब्लम है, आप थोड़ा बहुत इधर उधर हो जाओ या अपने नेटवर्क को एक बार रीसेट कर दो, ये ओपन हो जाएगा। और अगर नहीं हो रहा है ना तो एक बार चेक कर लेना कि ये H T T P yes है या H T T P P. Location देने के लिए आपको H T T P yes होना चाहिए, ठीक है, ओके।